माधर्ती कांपने लगी सब कुछ सहन कर लेती है धर्ती लेकिन पापों को नहीं सहन कर पाती धर्ती पर जब रावण का जादा अत्याचार हुआ तो धर्ती ने गाए का रूप बनाया और गाय का रूप बनाकर के माधरती यहां से सीधी ब्रह्म लोक में गई है सारे के सारे देवता वहां आए है सारे के सारे देवता ब्रह्मा जी से कहते हैं कोई को पाय करो सभी ने कहा हम सभी को मिलकर के भगवान के पास चलना जी है अब आपस में चडचा कर रहे हैं कि भगवान मिलेंगे कहा किसी ने कहा बैकुंठ चलो तो किसी ने कहा साकेथ चलो तो किसी ने कहा गौलोक चलो भोले वावा कहते हैं पारवती उस सभा में मैं भी था तो मैंने अवसर पाकर के एक बात कही देवताओ भगवान को खोजने के लिए कहीं जाने की आवस्यक्ता नहीं है क्योंकि हरी ब्यापक सर्वत्र समाना क्योंकि हरी ब्यापक सर्वत्र समाना खेम तिक प्रंगट को ही में जाना खेम से प्रंगट को ही में जाना भगवान को कहीं खोजने की आवस्यक्ता नहीं है प्रेम उर्वक यही भगवान को बुलाया जाए और जैसे ही भगवान को प्रेम उर्वक बुलाया आकास माड़ी हो गई जने डर पहु मुने सुद्ध सुरेशा तो मही लागे धर हौनर भेशा भगवान प्रकट नहीं हुए आकास माड़ी हुई क्यों क्योंकि देवता प्रेम से नहीं स्वार्थ से बुला रहे है न एक ही प्रार्थना करते हैं आईए मेरे साथ क्यों क्यों करते हैं आईए मेरे से दिद्धिना जना प्रट वार्ट विलागे हैं आअगें बाल आइए